Hello dear student, welcome back to my channel JayHari Shep physics classes. आज के लेक्चर में हम देखने वाले हैं यूनिट्स ऑफ measurement. बच्चों, हमारा measurement चैप्टर शुरू है और measurement में यूनिट, कोई भी measurement अगर करना है तो measurement के लिए यूनिट बहुत जरूरी है। देखो बच्चों, यूनिट यानी क्या होता है, what is mean by unit? It is a reference standard use for the measurement. देखो जैसे लीटर है, अगर आप दूध लेते हो तो कैसा होता है, ये कंटेनर है समझो, इसमें क्या होता है, जो दूध वाला है वो क्या लिख करता है, एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर, जो भी है वो लीटर का जो यूनिट है उसके हिसाब से मेजर करके डालता है। That is unit of measurement. तो लीटर क्या है, लीटर क्या है, यूनिट ऑफ measurement है। उसके बाद में देखो, अगर समझो ये रॉड है ए बी, ओके, अब इस रॉड का measurement लेने के लिए हमें कोई तो रेफरेंस स्टैंडर्ड चाहिए जिसके हिसाब से हम इस रॉड को मेजर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर सेंटीमीटर रेफरेंस स्टैंडर्ड है और अगर इतने डिस्टेंस को एक सेंटीमीटर कहा तो कैसा होगा, एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, तो ये टेन सेंटीमीटर हो गया। मतलब आपने यूनिट कौन सा यूज किया, सेंटीमीटर, और ये सेंटीमीटर के टेन टाइम्स है। तो centimetre is the unit in which we are measuring the length, जिसमें हम क्या मेजर कर रहे हैं, लेंथ मेजर कर रहे हैं। मीटर भी होता है यूनिट। उसके बाद में टाइम, जैसे अभी टाइम जो हुआ है समझो आपको एग्जाम के लिए जो होता है एक टाइम ड्यूरेशन होता है, उसका भी एक यूनिट होता है, एक घंटा, वन आवर या थ्री आवर। तो इसमें आवर क्या है, टाइम को मेजर करने का एक यूनिट है। आवर का रेफरेंस लिया जाता है और उसके थ्री टाइम्स, एक आवर के थ्री टाइम्स आपको टाइम दिया जाएगा एग्जाम के लिए। मतलब जो यूनिट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी measurement अगर एक्सप्रेस करेंगे तो इस फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। कैसे फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं यूनिट को? देखो कोई भी measurement होगा तो उसे for example mass is equal to ten K G ऐसा है समझो, तो इसमें ये measurement है, इसमें टेन क्या होता है, मैग्नीट्यूड, टेन क्या होता है, मैग्नीट्यूड, एंड केजी क्या होता है, यूनिट। तो measurement को मैग्नीट्यूड एंड यूनिट के फॉर्म में एक्सप्रेस किया जाता है। कोई भी measurement हो, यूनिवर्सल में कोई भी measurement लो, उसे मैग्नीट्यूड एंड यूनिट के फॉर्म में एक्सप्रेस किया जाता है। Okay, this is called reference standard. अब रेफरेंस स्टैंडर्ड जो यूज करते हैं वो कैसा होना चाहिए, जिसे कहते हैं हम properties of good unit. Good unit, अच्छा यूनिट किसे कहेंगे वो भी तो आपको पता होना चाहिए। प्रॉपर्टीज ऑफ गुड यूनिट क्या होती है वो भी मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा। प्रॉपर्टीज ऑफ गुड यूनिट क्या होता है बच्चों? गुड यूनिट, अच्छा यूनिट किसे कहेंगे? सबसे इंपॉर्टेंट अच्छा यूनिट उसे कह सकते हैं जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है, सभी लोगों ने एक्सेप्ट करना चाहिए। नहीं तो आपने घर पे ही एक यूनिट बनाया अपने नाम से, जैसे अभी एनर्जी का यूनिट क्या है, जूल। वैसे अगर मैंने खुद के घर पे एक यूनिट बनाया वन जयहरी, एनर्जी का यूनिट, अगर लोगों ने एक्सेप्ट करेंगे तभी तो वो अच्छा है, नहीं तो सिर्फ मुझे ही मेरा यूनिट पता है, बाकी लोगों को अगर पता नहीं होगा तो वो यूनिट कुछ काम का नहीं है। तो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होना चाहिए। प्रॉपर्टीज ऑफ गुड यूनिट्स में it should be, it should be universally accepted, universally accepted, सभी लोगों ने उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। इंडिया हो, पाकिस्तान हो, अमेरिका हो, जापान हो, सभी कंट्रीज ने उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। ओके, दूसरा है it should be easily available. Easily available होना चाहिए, हर जगह पे अवेलेबल होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मुझे वन किलोग्राम पता है, अगर मैं किसी जगह पे जाऊंगा और उस एरिया को वन किलोग्राम वहां पे होगा ही नहीं, तो फिर वन किलोग्राम कोई अच्छा यूनिट नहीं कह सकते। हर किसी को पता होना चाहिए, हर जगह पे अवेलेबल होना चाहिए। तीसरा है it should be reproducible. Reproducible, reproducible, reproduce. अगर वो यूनिट अगर समझो है, उसे हमें अगर प्रोड्यूस करना है, प्रोडक्शन उसका करना है, तो हमें इजीली उसको डिफाइन चाहिए। वो इजीली डिफाइंड होगा या सिंपली डिफाइंड होगा तो उसे हम प्रोड्यूस करने के लिए हमें इजी जाएगा। इतने अमाउंट को वन, हम वन किलोग्राम कहेंगे। वो अगर क्लियरली मेंशन किया होगा तो वो हमारे लिए प्रोड्यूस करने के लिए इजीली, अगर हमारे पास का किलोग्राम अगर गायब भी हो जाएगा तो हम दूसरा वन किलोग्राम बना सके, तो उसे इजीली रिप्रोड्यूसिबल बोल सकते हैं। फोर्थ है non perishable. It should be non perishable.
पेरिशेबल का मतलब होता है, पेरिशेबल मतलब टाइम के साथ में डिस्ट्रॉय होना, या हम कह सकते हैं वो यूज से बाहर जाना। फॉर एग्जाम्पल ऐसे बहुत सारे यूनिट्स हैं जो पुराने कुछ, अ, जैसे, अ, ग्रंथ है या अलग-अलग बुक्स में कुछ यूनिट्स बताए हैं, जैसे डिस्टेंस का एक योजन यूनिट नाम से है, शायद आपको पता भी नहीं होगा, लेकिन ये यूनिट अभी आज यूज में है क्या नहीं है, तो उस यूनिट को हम गुड यूनिट नहीं कह सकते। वो टाइम के साथ में क्या होना चाहिए, प्रेजेंट रहना चाहिए, टाइम के साथ में वो परिश यानी डिस्ट्रॉय नहीं होना चाहिए, यूज के बाहर नहीं जाना चाहिए। ऐसे कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ गुड यूनिट्स है। ओके, उसके बाद में और एक प्रॉपर्टी ये है नॉन वेरिएबल। नॉन वेरिएबल देखो जगह के हिसाब से उसके डेफिनेशन नहीं बदलना चाहिए। जैसे 1 किलोग्राम इंडिया में जितने अमाउंट को 1 किलोग्राम कहते हैं उतना ही अमेरिका या अदर जो भी कंट्रीज हैं उसमें भी उतने ही अमाउंट को 1 किलोग्राम कहना चाहिए। मतलब वो टाइम के हिसाब से 1 किलोग्राम की डेफिनेशन बदलनी नहीं चाहिए, तो उसे हम कह सकते हैं अच्छा यूनिट। टाइम के हिसाब से भी नहीं बदलना चाहिए, नहीं तो आज 1 किलोग्राम ये है, 10 साल के बाद 1 किलोग्राम अगर अलग हो जाएगा, 1 किलोग्राम छोटा हो जाएगा। जैसे पार्ले जी का बिस्किट देखा होगा आपने, पार्ले जी का बिस्किट का जो पैकेट है पहले बड़ा था, अभी धीरे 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 उन्होंने क्या की, प्राइस वही रखी, उसकी साइज छोटे करते गए। वैसा किलोग्राम की साइज नहीं बदलनी चाहिए। अगर किलोग्राम के साइज बदलेगी तो हमें समझ में नहीं आएगा, पुराने लोग कहेंगे अरे हमारे जमाने में किलोग्राम इतना बड़ा था, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जो अच्छा यूनिट है वो टाइम या प्लेस के साथ में वेरी नहीं होता, ओके, बदलता नहीं है। तो यूनिट क्या होता है, हर measurement के लिए यूनिट की जरूरत है, और अच्छा यूनिट किसे कहते हैं वो भी मैंने आपको क्लियर किया है। अभी हमें देखना है टाइप्स ऑफ यूनिट। बच्चों फिजिकल क्वांटिटी के हमने दो टाइप्स देखे हैं। एक होती है फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, जिसे मेजर करने के लिए किसी अदर फिजिकल क्वांटिटी के रेफरेंस की जरूरत नहीं है, उस क्वांटिटी को हम कहते हैं फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, जिसे डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया था लेंथ, लेंथ कैसी क्वांटिटी बताई थी मैंने, फंडामेंटल क्वांटिटी बताई थी। क्या होता है, लेंथ को डायरेक्ट स्केल लगा दी, measurement लिया। लेंथ के measurement के लिए किसी अदर फिजिकल क्वांटिटी के measurement की जरूरत नहीं है, जिसे डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं उसे कहते हैं फंडामेंटल, बेसिक, बेस।
और इन फंडामेंटल क्वांटिटी को मेजर करने वाले यूनिट्स, इनको मेजर करने के लिए जो हम रेफरेंस स्टैंडर्ड यूज करते हैं, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी के measurement करने वाले जो यूनिट्स होते हैं, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी के यूनिट्स होते हैं, उन्हें कहेंगे फंडामेंटल यूनिट्स। उन्हें क्या कहेंगे? Fundamental units. तो इसे क्या कह सकते हैं? Units of fundamental physical quantity, units of fundamental physical quantity, units of fundamental physical quantity is called, is called as fundamental unit, is called as fundamental unit. उसे क्या कहते हैं? Fundamental unit. ओके, इसका एग्जाम्पल क्या है पता है आपको? लेंथ फंडामेंटल क्वांटिटी, उसे डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं, उसका यूनिट मीटर फंडामेंटल यूनिट होगा। टाइम फंडामेंटल क्वांटिटी है जिसे डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं। टाइम को आपको अगर मैंने टाइम पूछा तो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में आप देख के बताएंगे इतना टाइम हुआ है, डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं, डायरेक्टली पता कर सकते हैं। बेस क्वांटिटी है, उसका यूनिट सेकंड या जो भी है। टाइम का यूनिट इवन डे भी है हाँ? या आवर है, ये सभी फंडामेंटल यूनिट्स हो गए, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट्स है। उसके बाद में मास डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं, किलोग्राम फंडामेंटल यूनिट हो गया। उसके बाद में इलेक्ट्रिक करंट का क्या है अपना, जैसे इलेक्ट्रिक करंट का क्या है, ampere, ampere directly current measure कर सकते हैं। एमीटर पकड़ा, सर्किट में कनेक्ट किया, डायरेक्ट रीडिंग मिल जाएगी। करंट के measurement के लिए बाकी किसी क्वांटिटी के measurement की जरूरत नहीं है। करंट का यूनिट क्या होगा, फंडामेंटल यूनिट। उसके बाद में टेम्परेचर, देखो आजकल आपको पता है कोरोना का माहौल चल रहा है, टेम्परेचर मेजर करते समय डायरेक्ट आप थर्मोमीटर पकड़ा, ऐसा लगाया, डायरेक्ट रीडिंग मिल जाएगी क्या टेम्परेचर है। टेम्परेचर का measurement डायरेक्टली ले सकते हैं। टेम्परेचर के measurement के लिए किसी भी और क्वांटिटी के measurement की जरूरत नहीं है, without any reference directly temperature मिलता है। तो केल्विन जो होता है टेम्परेचर का यूनिट केल्विन होगा या डिग्री सेल्सियस होगा, ये फंडामेंटल यूनिट्स है। तो ये फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज जो है उनके यूनिट्स को हम क्या कहते हैं, फंडामेंटल यूनिट्स कहते हैं। ओके, उसके बाद में what is mean by derived units clear ही है। डिराइव्ड यूनिट्स किसे कहेंगे, units of, units of derived physical quantity, derived physical quantity, units of derived physical quantity is called as derived units. उसे क्या कहते हैं? Derived units. Derived quantities आप देखो कौन कौन सी है। Units of derived physical quantities is called as derived units. For example, derived physical quantity है एरिया, डिराइव्ड है। एरिया डिपेंड है किसके ऊपर? कुछ लोग कहेंगे किसके ऊपर? एरिया किसके ऊपर डिपेंड है रे? एरिया को मेजर करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? एरिया, लेंथ एंड ब्रेड्थ दोनों का measurement करना पड़ेगा। ऐसा है कि आप इस डायग्राम को देखेंगे और डायरेक्टली एरिया काउंट करेंगे? नहीं, कैलकुलेशन तो करना ही पड़ेगा, मन में क्यों ना हो। एरिया डायरेक्टली मेजर नहीं कर सकते, मन में ही क्यों ना हो, लेकिन आपको लेंथ एंड ब्रेड्थ का मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा। मतलब एरिया इज इक्वल टू क्या होता है बच्चों? Length into breadth. Directly measure नहीं कर सकते, डिराइव्ड क्वांटिटी है। उसका जो भी यूनिट होगा, चाहे उसका यूनिट हो मीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर, जो भी होगा वो कैसा हो जाएगा? डिराइव्ड यूनिट, डिराइव्ड क्वांटिटी है। बाकी कोई भी क्वांटिटी लो, डेंसिटी अगर है समझो, डेंसिटी को कैलकुलेट करना है तो मास अपॉन वॉल्यूम, ऐसा होता है डेंसिटी, तो उसका यूनिट क्या होगा? किलोग्राम पर मीटर क्यूब, डेंसिटी का यूनिट। उसके बाद में फोर्स, फोर्स क्या होता है? Mass into acceleration, derived quantity है, डायरेक्टली फोर्स मेजर नहीं कर सकते। बॉडी का मास कितना है, बॉडी में कितना एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुआ है, ये हम पता करना पड़ेगा। फिर जाके force is equal to mass into acceleration करना पड़ेगा और फिर जाके आपको पता चलेगा फोर्स। फोर्स का यूनिट न्यूटन है। कुछ लोग कहेंगे सर न्यूटन अकेला तो दिख रहा है, उसमें कोई कॉम्बिनेशन तो नहीं दिख रहा है, लेकिन न्यूटन एक कॉम्बिनेशन ऑफ यूनिट को ही नाम दिया है। आप मास इनटू एक्सेलरेशन का यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, किलोग्राम, एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकंड स्क्वायर, एंड इस कॉम्बिनेशन को सर आइजैक न्यूटन, इनको रिस्पेक्ट देने के लिए हमने किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर को न्यूटन नाम दिया है। ओके, तो ये है derived units. Derived physical quantity के जो यूनिट्स होते हैं उसे कहते हैं डिराइव्ड यूनिट्स। एनर्जी का यूनिट भी जो होता है, एनर्जी क्या होती है, चाहे काइनेटिक एनर्जी लो, पोटेंशियल एनर्जी लो, वो कैसी होती है आपको पता है।
एनर्जी कैसी होती है? Half of M V square. Kinetic energy, kinetic energy भी डिराइव्ड क्वांटिटी है, उसका यूनिट जूल डिराइव्ड यूनिट है। तो ये है fundamental and derived units. Okay बच्चों, जब कोई साइंटिस्ट हो या कोई कंट्री हो, वो सर्टन ग्रुप ऑफ यूनिट्स को यूज करते हैं। फेमस होता है उस एरिया का यूनिट, हर एरिया का एक यूनिट होता है, हर कंट्री का एक फेमस यूनिट होता है जो हमेशा वो यूज करते हैं। एंड उन यूनिट्स के ग्रुप को ही क्या कहते हैं? सिस्टम। क्या कहते हैं उन्हें? सिस्टम। तो system of units, सिस्टम मतलब होता है ग्रुप और सेट ऑफ यूनिट्स। इसे क्या कहते हैं? ग्रुप और set of units is called as system of unit. Group और सेट, कुछ यूनिट सेलेक्ट किए, ये यूनिट हम लेंथ के लिए मेजर, लेंथ के लिए यूज करेंगे, या मास के लिए, ये हम टाइम के लिए, ऐसे कुछ सेलेक्ट किए यूनिट और यही यूनिट्स हम यूज करेंगे। ये किसी साइंटिस्ट ने डिसाइड किया और सबको बताया ये यूनिट्स हम यूज करेंगे, और इन ग्रुप ऑफ यूनिट्स को ही क्या कहते हैं? सिस्टम। इन ग्रुप ऑफ यूनिट्स को ही क्या कहते हैं? सिस्टम। जैसे एक सिस्टम, टाइप्स ऑफ सिस्टम में हम फर्स्ट सिस्टम देखेंगे। देखो अलग-अलग टाइप्स है क्योंकि अलग-अलग कंट्रीज है और अलग-अलग कंट्रीज में ग्रुप ऑफ यूनिट्स अलग-अलग सेलेक्ट किए हैं यूज के लिए। जिसमें फर्स्ट है सीजीएस सिस्टम, जिसे कहते हैं सेंटीमीटर ग्राम सेकंड सिस्टम। आपको वर्ड से ही ध्यान में आया होगा लेंथ के लिए क्या यूज करते होगे। देखो सेंटीमीटर, एक साइंटिस्ट है जिन्होंने, जिनका नाम है विलियम थॉम्सन, इस साइंटिस्ट ने ये सिस्टम दी है। इन्होंने ये सिस्टम दी है और समझाया है कि हम ये यूनिट्स यूज करेंगे। ब्रिटिश साइंटिस्ट है ये, और इन्होंने क्या किया है देखो, इनका कहना यह था कि हम लोग लेंथ के लिए क्या करेंगे। देखो लेंथ के लिए हम क्या करेंगे, लेंथ के लिए, लेंथ के लिए सेंटीमीटर यूज करेंगे, सेंटीमीटर। उसके बाद में मास के लिए, मास के लिए ग्राम यूज करेंगे, एंड टाइम के लिए क्या यूज करेंगे, सेकंड। और फिर इन्होंने क्या किया, इस ग्रुप को नाम दिया सीजीएस सिस्टम। इस ग्रुप ऑफ यूनिट्स को क्या नाम दिया? CGS system. Okay, CGS system. Length centimetre में मेजर करेंगे, मास अगर मेजर करना ही है तो ग्राम में मेजर करो, टाइम अगर मेजर करना है तो सेकंड में मेजर करो। इन ग्रुप ऑफ यूनिट्स को नाम दिया सीजीएस सिस्टम। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट सिस्टम है वो है एफपीएस सिस्टम। इवन ये भी सिस्टम ब्रिटिश सिस्टम है। ब्रिटिश जो थे, अंग्रेजों ने हमारे ऊपर 150 इयर्स तक राज किया है, आपको पता है, और इसीलिए आज भी हमारे ऊपर उनका इम्पैक्ट है। कैसे? आज भी हम अगर कोई प्लॉट होगा तो उसे स्क्वायर फीट में बताते हैं, घर होगा तो भी घर का भी कंस्ट्रक्शन करते वक्त बताते हैं कि इसकी विड्थ इतने फीट है और लेंथ इतनी फीट है। ये जो हमारी लैंग्वेज है फीट, फीट कहाँ से आ गया? इंडिया में फीट कहीं पे मेंशन है क्या पहले? नहीं, अंग्रेजों ने ही हमारे यहाँ पे फीट जो है, आज भी अंग्रेज गए हैं लेकिन उनकी सिस्टम जो एफपीएस सिस्टम है वो आज भी हम यूज करते हैं। देखो एफपीएस सिस्टम में, एफपीएस में एफ मतलब क्या होता है पता है आपको? फुट। एफ मतलब क्या होता है? फुट। पी मतलब होता है पाउंड। देखो F for foot, P for pound. देखो फुट किसका यूनिट है? लेंथ का यूनिट है। पाउंड किसका यूनिट है? मास। मास को मेजर करते हैं। एंड यस, यस किसका है? यस फॉर सेकंड। ये इस, किसका यूनिट है? टाइम का यूनिट है, time. F P S, foot pound second. Okay, ये है FPS system. FPS system, FPS system में अगर लेंथ मेजर करना है तो फुट में मेजर करेंगे, मास पाउंड में मेजर करेंगे एंड टाइम सेकंड में मेजर करते हैं। बहुत सारे लोगों को फुट का मतलब क्या है, 1 फुट मतलब कितना होता है पता नहीं होगा। 1 फुट यानी कितना होता है? 0.3048 मीटर होता है। एंड 1 पाउंड कन्वर्शन पता होना चाहिए, 1 pound is equal to 0.454 kilogram, ये कन्वर्शन है। ओके, पता होना चाहिए वन, वन फुट यानी कितना होता है, 1 फुट यानी कितना होता है? 0.3048 मीटर एंड 1 पाउंड मतलब 0.454 किलोग्राम। तो ये सिस्टम भी ब्रिटिश सिस्टम है, एफपीएस सिस्टम। आज भी ब्रिटेन के बहुत सारे कंट्रीज में यही सिस्टम यूज की जाती है। वो अगर यूज करेंगे, मास अगर मेजर करेंगे तो पाउंड में मेजर करते हैं। वहाँ के कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिनके ऊपर जो रीडिंग्स लिखा होता है, इसमें क्या कंटेंट है, कितना कंटेंट है, उसमें भी पाउंड में लिखा होता है। बहुत सारे measurement में वो यूजुअल लाइफ में पाउंड यूज करते हैं, फुट यूज करते हैं।
इसके बाद में हम जो नेक्स्ट सिस्टम देखेंगे वो है mks system, एम के एस। ये बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है। और देखो ये साइंटिस्ट है जॉनी जॉर्जी, इन्होंने ये सिस्टम दी थी जिसे नाम है एम के एस। ओके, यम मतलब क्या होता है, देखो हम ज्यादातर physics में ये सिस्टम यूज करते हैं, M K S physics and engineering. Engineering देखो it is used in engineering and beginning of physics. Physics and engineering में ये सिस्टम सबसे ज्यादा यूज की जाती है, एम के एस। यम मतलब क्या होता है, यम किसके लिए है, यम इज फॉर, देखो यम इज फॉर मीटर। उसके बाद में <clears throat> के, के किसके लिए यूज किया जाता है, kilograms, and S for second. मतलब इस सिस्टम में अगर लेंथ मेजर करना है तो मीटर में मेजर करेंगे, उसके बाद में मास, मास मेजर करना है तो किलोग्राम, किलोग्राम किसका यूनिट है, मास का, सेकंड किसका यूनिट है, टाइम का। मतलब इस सिस्टम में इस साइंटिस्ट ने बताया कि हम लोग ये सबसे सुटेबल है, हम लोग क्या करेंगे, मास के लिए किलोग्राम यूज करेंगे, लेंथ के लिए मीटर यूज करेंगे, एंड टाइम के लिए हम क्या करेंगे, सेकंड यूज करेंगे। और इस ग्रुप को शॉर्टकट, एक एक यूनिट का शॉर्टकट यूज किया है। जैसे कुछ लोग का नाम होता है ना, होता है, बहुत सारे लोगों का नाम होता है के एम, शॉर्टकट होता है ना, के के, अलग अलग नाम होते हैं लोगों के। ओके, तो वैसे ही यहाँ पे ये सिस्टम शॉर्टकट मीटर का यम, किलोग्राम का के, सेकंड का यस लिया है और नाम दिया है एम के एस सिस्टम। तो एम के एस सिस्टम में बेसिक थ्री यूनिट्स है जिसके ऊपर ये सिस्टम बनी हुई है। और ये सिस्टम इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आज जो हम Si system देखते हैं, क्या है देखो बच्चों, हर कंट्री ने अपनी अपनी सिस्टम बनाई है। अग-, अगर हर कंट्री अपना अपना सिस्टम अगर बनाएगा तो आज अगर हमें इंडस्ट्रियल कुछ प्रोडक्ट एक्सचेंज करना है, एक सिस्टम एक कंट्री में सीजीएस सिस्टम है, एक कंट्री में mks system है और तीसरे में एफपीएस है। तो अगर हमें कुछ इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करनी है, बिजनेस करना है, कुछ टेक्नोलॉजी एक्सचेंज करनी है, तो कैसे पॉसिबल होगा दो कंट्री के बीच में अगर यूनिट ही सेम नहीं होगा? और अगर एक कंट्री को दूसरे कंट्री की अगर सिस्टम अगर पता नहीं है, उसकी ठीक से जानकारी नहीं है, तो बहुत मुश्किल जाता है। इसीलिए सभी साइंटिस्ट लोगों ने एक जगह पे मिलके मतलब एक डिसाइड किया, एक मीटिंग में, मीटिंग में डिसाइड किया, जिस मीटिंग को हम कहते हैं देखो जिस मीटिंग को कहते हैं, देखो ये मीटिंग है 11th general conference on weight and measures. ये कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें measurement के ऊपर कौन-कौन से यूनिट, अ, यूज करने हैं, उसके लिए 11th conference हुई थी साइंटिस्ट लोगों की वेट एंड मेजर के ऊपर, जिसमें सब लोगों ने बताया कि ये बहुत ही मुश्किल जा रहा है, हर कंट्री अपना अपना सिस्टम यूज कर रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, सब मिला के एक ही सिस्टम बनाते हैं। तो सोचने लगे कौन सी सिस्टम ज़्यादा यूजफुल है या ज़्यादा कौन सी सिस्टम सुटेबल है, सीजीएस सुटेबल है या एफपीएस सुटेबल है। तो सब लोगों ने एक, अ, डिसाइड किया कि हम mks को ही मॉडिफाई करते हैं। mks system को मॉडिफाई करके ये सिस्टम बनाई, Si system, जिसे कहते हैं सिस्टम इंटरनेशनल बोल सकते हैं। फ्रांस, अ, फ्रेंच लैंग्वेज का वर्ड आया है ये। और क्या किया है, ये जो सिस्टम इंटरनेशनल सिस्टम है, Si system मतलब क्या है, इंटरनेशनल system of unit. इसे क्या कहते हैं, इंटरनेशनल system of unit. मतलब इंटरनेशनल लेवल पे सभी कंट्रीज ने इसे एग्री किया है, इसे एक्सेप्ट किया है रेगुलर लाइफ में यूज करने के लिए। जैसे इंग्लिश लैंग्वेज है समझो, अगर कोई भी कंट्री में जाएँगे, अदर कंट्री में जाएँगे तो वहाँ पे मराठी हिंदी नहीं चलेगी, वहाँ पे अगर हमें बात करना है तो इंग्लिश में बात करनी पड़ेगी। वैसे ही हर कंट्री में अलग-अलग सिस्टम है, लेकिन सभी कंट्रीज में अगर एक सिस्टम होनी चाहिए जो यूज होनी चाहिए, उस सिस्टम को नाम दिया Si system. इंटरनेशनल सिस्टम है, वर्ल्ड के किसी भी पार्ट में जाओ, पाकिस्तान में जाओ, चाहे जर्मनी में जाओ, इंडोनेशिया में जाओ, उसके बाद में और किसी कंट्री में, बांग्लादेश में जाओ, कहीं पे भी जाओ, ये सिस्टम जो है ये पता ही है वहाँ के लोगों को। ऐसी सिस्टम बनाई है जो इंटरनेशनल लेवल पे हर कंट्री में चलेगी, हर कंट्री में हम यूज कर सकते हैं उसे, चाहे वो हम बिजनेस करें तो उस सिस्टम में कर सकते हैं। वहाँ से कुछ चीज़ को लाना है समझो, यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना है, तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए अगर हम किसी चीज़ को लाने, लाना है हमें, तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट में हम क्या, हमें पता तो होना चाहिए कि वहाँ के लोगों का यूनिट्स और हमारे यूनिट सेम होना चाहिए, तभी हम वहाँ की चीज़ खरीद के यहाँ पे बेच सकते हैं, वहाँ का प्रोडक्ट खरीद के यहाँ पे बेच सकते हैं, तभी बेच सकते हैं। हमें पता तो चलना चाहिए कि हमें सस्ता मिल रहा है, महँगा मिल रहा है, तो हमने क्या करना है, हमें पता होना चाहिए कि वहाँ के यूनिट्स, लेकिन पता नहीं है तो अब क्या यूज करते हैं हम लोग, Si system. इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए भी इजी जाता है इसकी वजह से। ओके, तो ये सिस्टम 1960 में शायद यूज, अ, शुरू हुई थी। यहाँ पे दिया कि हाँ 1960, देखो 1960 में ये सिस्टम सब, सब अदर कंट्री जो भी यूनिवर्स के पूरे कंट्रीज है अर्थ के ऊपर के सभी कंट्रीज में ये सिस्टम जो है यूज की जाती है। अब देखो ये सिस्टम में क्या-क्या मॉडिफिकेशन किया वो समझना जरूरी है हमें। देखो mks system अच्छी थी और सुटेबल थी, लेकिन उसमें भी कुछ इंप्रूवमेंट की जरूरत थी, उसको भी कुछ अपग्रेड करना पड़ेगा। ये सब लोग सोच रहे थे कि ये सफिशिएंट नहीं है 3 यूनिट। measurement क्या सिर्फ लेंथ का, टाइम का एंड मास का किया जाता है? नहीं, उसके अलावा भी बाकी फिजिकल क्वांटिटीज है जिनको यूनिट्स होने चाहिए, लेकिन mks ने तो सिर्फ 3 यूनिट को डिफाइन किया है, तो सब लोगों ने बोला कि आप mks use करो, लेकिन mks को मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो mks को उस मीटिंग में ये डिसाइड किया कि हम लोग 4 फंडामेंटल यूनिट्स और ऐड करेंगे mks system में, और उसके अलावा बाद में 2 सप्लीमेंट्री यूनिट ऐड किए हैं। टोटल कितने यूनिट्स हो गए? 4 फंडामेंटल, 2 सप्लीमेंट्री, 6। तो mks system में 6 यूनिट्स ऐड करके Si system को बनाया है, इसीलिए हम लोग इसे ये भी कहते हैं rationalised mks system. Rationalise mks system मतलब रैशनलाइज क्यों कहते हैं? क्योंकि mks system को ही अपग्रेड किया है और बना है Si system. जैसा मैंने आपको कहा था यहाँ पे 4 यूनिट्स हमने ऐड किए हैं। कौन कौन से 4 यूनिट्स ऐड किए हैं? देखो देखो ये तो पहले से थे, कौन सा? लेंथ, मास, टाइम, इनके यूनिट्स मीटर, किलोग्राम, सेकंड पहले से थे। लेकिन बाद में क्या किया उन्होंने, फंडामेंटल क्वांटिटी टेम्परेचर भी है, उसके लिए केल्विन यूनिट दिया, इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर यूनिट दिया, ल्यूमिनस इंटेंसिटी को कैंडेला यूनिट दिया। ल्यूमिनस इंटेंसिटी एक होती है, जैसे अपनी लाइट की इंटेंसिटी होती है ना, वैसे एक ल्यूमिनस इंटेंसिटी का कंसेप्ट है, आगे चल के हम देखने वाले हैं। उसके बाद में अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, जिसे हम मोल में मेजर करते हैं, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जिसे हम मोल में मेजर करते हैं, मोल के लैंग्वेज में जो अमाउंट को हम डिफाइन करते हैं ना, वो भी फंडामेंटली कहा, क्योंकि हम उसे देख के ही बताएंगे इतना मोल सब्सटेंस है, मेजर डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं। तो उसे अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल यूनिट दिया, ल्यूमिनस इंटेंसिटी को कैंडेला, इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर एंड टेम्परेचर को केल्विन। तो ऐसे 4 फंडामेंटल और ऐड किए। कौन कौन सी mks में कौन कौन सी और फंडामेंटल ऐड की गई है बाद में? देखो mks को मॉडिफाई करते समय टेम्परेचर एक क्वांटिटी ऐड की जिसका यूनिट केल्विन दिया। उसके बाद में इलेक्ट्रिक करंट ऐड किया फंडामेंटल एज अ फंडामेंटल, उसका यूनिट दिया एम्पियर। उसके बाद में ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो है उसे ऐड किया और उसे नाम, उसका यूनिट दिया कैंडेला, सीडी से शॉर्टकट से रिप्रेजेंट करते उसे। एंड अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जिसे हम मोल के लैंग्वेज में, आपके केमिस्ट्री में मोल का कंसेप्ट है, देखो वहां पे हम क्या करते हैं, 1 मोल 2 मोल जो भी है सब्सटेंस डायरेक्टली मेजर करके बताते हैं, 1 मोल 2 मोल 3 मोल।
तो वो जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल में मेजर करते हैं वो भी डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं, तो उसे भी हम फंडामेंटल का रेफरेंस देते हैं, उसे भी हमने फंडामेंटल क्वांटिटी बताया। अब टोटल कितनी हो गई बच्चों, 1 2 3 4 5 6 7, 7 फंडामेंटल क्वांटिटी हो गई। इसके अलावा mks system में और एक मॉडिफिकेशन किया, दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स भी बाद में दिए, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी, क्वांटिटी एंड उनके यूनिट्स को क्या कहते हैं, सप्लीमेंट्री यूनिट्स। देखो फर्स्ट है प्लेन एंगल एंड दूसरा है सॉलिड एंगल। प्लेन एंगल मतलब क्या होता है, देखो वहां पे तो डायग्राम दी ही है, दी ही दी है, लेकिन <clears throat> यहाँ पे भी और एक डायग्राम मैं निकालता हूँ। एक एंगल थीटा है, ये है आर्क, ओके, ये है रेडियस। सर्कल का छोटा सा पार्ट निकाला है उसे कहते हैं आर्क, ये सर्कल के रेडियस है। एंगल ट्रिगोनोमेट्री में आपने देखा होगा जो प्लेन एंगल होता है, प्लेन एंगल को टू डायमेंशनल एंगल कहते हैं, बोर्ड के प्लेन में होता है वो एंगल। तो plane angle is equal to क्या होता है, plane angle is equal to होता है आर्क अपॉन रेडियस। वैसे तो आर्क को भी हम मीटर में मेजर कर सकते हैं, मीटर में, एंड रेडियस को भी मीटर में। मीटर मीटर कैंसिल होके एक भी यूनिट इसे होना नहीं चाहिए, मतलब उसको यूनिट ही नहीं होना चाहिए, मीटर अपॉन मीटर कैंसिल। लेकिन फिर भी इसे यूनिट दिया है बच्चों, इसे यूनिट दिया है। देखो प्लेन एंगल एक क्वांटिटी डिफाइन की उन्होंने एंड इसका एसआई यूनिट दिया, एसआई यूनिट, एसआई यूनिट कौन सा है इसका, रेडियन, रेडियन इसका एसआई यूनिट है, ओके। उसके बाद में सॉलिड एंगल है, देखो ये प्लेन एंगल क्या होता है आपको मैंने बताया, यहाँ पे आर्क अपॉन रेडियस। यहाँ पे भी देखो इस डायग्राम में भी आप देख सकते हो, ये सर्कल का आर्क है इतना पार्ट, एंड यहाँ पे फाई दिया उन्होंने, आप थीटा लो ज्यादा अच्छा है थीटा एंगल के लिए, ठीक है। ये है आर्क, इसे एल या एस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, चलो एस से रिप्रेजेंट करो, ये रेडियस आर, तो एंगल क्या होता है आपको पता है, theta is equal to arc, ये क्या है arc S divide by R. चलो यहां से भी समझ लिया तो भी चलेगा। तो एंगल इज इक्वल टू क्या होता है, सर्कल का आर्क अपॉन रेडियस। एंगल का यूनिट होना नहीं चाहिए था, फिर भी उनको एंगल के measurement के लिए यूनिट की जरूरत थी, तो उन्होंने ये सप्लीमेंट्री क्वांटिटी दी है, बाद में ऐड की है, और उसको यूनिट नहीं था। प्रैक्टिकली उसका इक्वेशन देखे तो आपको ऐसा पता चलेगा कि इनको इसको यूनिट होना ही नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी एक ऐड किया, that is plane angle. Plane angle add किया है, क्वांटिटी ऐड की, और उसका यूनिट क्या है, रेडियन यूनिट है प्लेन एंगल का। सॉलिड एंगल एक होता है, सॉलिड एंगल मतलब आपको पता है, ऐसा आइसक्रीम का कोन देखा होगा आपने, देखा होगा मतलब देखा ही है सबने, आइसक्रीम खाई है, देखो। और यहाँ पे जो एंगल सबटेंड होता है थ्री डी में, ये थ्री डी में जो एंगल सबटेंड होता है ना, तो इसे ही कहते हैं। देखो इसमें ये जो वर्टेक्स होता है, यहाँ से ये जो डिस्टेंस होता है इस एरिया का, इस एरिया को मैं आ, कुछ नाम देता हूँ, जैसे मैं इसको नाम देता हूँ डी ए, एरिया को डी ए नाम दिया, जस्ट ए भी नाम दे सकते हो। ये वर्टेक्स से इस एरिया का जो डिस्टेंस है उसे मैं आर नाम देता हूँ। तो सॉलिड एंगल मतलब क्या होता है, यहाँ पे जो थ्री डायमेंशनल एंगल होता है ऐसा, तो ये क्या होता है सॉलिड एंगल। तो सॉलिड एंगल क्या होता है पता है आपको? Solid angle is equal to solid angle, solid angle is equal to, यहाँ पे ये सॉलिड एंगल है, इसे कुछ भी नाम से रिप्रेजेंट कर सकते हो, कुछ कुछ जगह पे इसे डी ओमेगा ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। ये डब्ल्यू जैसा लग रहा है ना, इसे ओमेगा कहते हैं। तो डी सॉलिड एंगल को डी ओमेगा से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। That is equal to area सामने का, जैसे यहाँ पे आर्क था ना, वैसे यहाँ पे एरिया, सामने कितना एरिया यहाँ पे इनक्लोज किया है, डिवाइड बाई ये वर्टेक्स से डिस्टेंस है उसका स्क्वायर। अब मुझे बताए, वैसे देखेंगे तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, एरिया का metre square divide by distance का मीटर स्क्वायर। क्या होना चाहिए, कैंसल, लेकिन कैंसल होता है, फिर भी इसे यूनिट दिया है, दैट इज स्टेरेडियन। क्या यूनिट दिया है, स्टेरेडियन। सॉलिड एंगल को यूनिट दिया है, इसका ऐसा यूनिट है स्टेरेडियन, स्टेरेडियन। ठीक है, क्लियर हो गया बच्चों। तो आज हमने यूनिट क्या होता है एंड system of units देखा है। नेक्स्ट लेक्चर में हम dimensional analysis कंटिन्यू करेंगे। Thank you.